मा किसी भी वक्त अपने घर से निकल कर कांधिवली ठाने जाएंगे जहां पर उनसे पूछताच होनी है आज राधे मा को कांधिवली में पुलीस के सामने पेश होना है पुलिस ने एक लंबी फैरिस सवालों के तयार करके रखी है राधे मा के लिए इससे पहले राधे मा ने जो अग्रिम जमानत की अर्जी दी थी उसे मुंबई की कोट ने खारिच कर दिया था और अब खबर मिल रही है कि राधे मा किसी भी वक्त अपने घर से निकलें और सीधे कांधिवली ठाने का वो रुख करेंगी पेशी के लिए उन्हें निकलना है पुलिस के सामने पेश होना है आज सच से सामना होगा राधे मा का दहेज उतपीडन का ये पूरा केस है एक महिला ने दहेज उत्पीडन का केस दर्च कराया है राधे मा के खिलाफ और इसी सिलसले में पुलिस उनसे पूछ ताज करने वाली है इससे पहले राधे मा बीती राध माहिम की दर्गा पहुंची वहाँ पर चादर चड़ाई वैसे राधे मा पर तमाम तरह के आरोप लगते रहे हैं राधे मा लगातार विवादों में रही है तताकतित दर्मगुरू राधे मा पर धेर सारे आरोप लगे हैं लेकिन आज दहेज उत्पीडन का जो केस है उस सिलसले में उन्हें पुलिस के सामने पेश होना है इस वक्त उनके तमाम भक्त उनके घर पर नज़र आ रहे है सबने अपने माथे पर एक पट्टी बांदी हुई है जिस पर राधे मा लिखा हुआ है और ये दो तस्वीरें इस वक्त आपके सामने दूसरी तस्वीर में देखिए कि पूचताच से ठीक पहले बीती रात राधे मा माहिम की दरगा पहुँची चादर चड़ाने के लिए इस वक्त राधे मा के घर के बाहर बड़ी संख्या में उनके भक्त भी मौजूद है और ठाने के बाहर भी सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गए है इस कबर पर हमाई नजर बनी हुई है